क्रिकेट के इतिहास में ऐसा 146 साल में पहली बार हुआ जब कोई बल्ले बास टाइम डाउट के नियम से आउट हुआ हो लेकिन इंजलो मैथ्यूस जिस टाइम डाउट रूल से आउट हुए वो है क्या? आसान भाषा में क्रिकेट के नियम में 40.1.1 के अनुसार विकेट गिरने या बैट्समेन के रिटायर हुट होने के बाद दूसरे आने वाले बैट्समेन को तीन मिनिट के अंदर अंदर क्रीस पर आकर अपनी पहली गेंद खेल लेनी होती है अगर ऐसा नहीं हो पाता है तो सामने वाली टीम बैट्समेन के लिए टाइम आउट की अपील कर सकती है और अमपायर नए बैट्समेन को आउट गोशित कर सकता है अब इस बात पर काफी विवाद चल रहा है कि क्रिकेट में ऐसा रूल है तो एंजलो मैथ्यूस को आउट होना ठीक था लेकिन ये सब उनके हेलमेट तूटने की वज़े से हुआ था यानि शाकिबल हसन का ये करना खेल भावना के खिलाफ था इस पर सारे दिगज भी अपनी राय दे रहे है क्या आपको लगता है एंजलो मैथ्यूस को ऐसे आउट करना बंगलेदेश की तरफ से सही था हमें कमेंट्स में जरूर बताइए